आज में लेकर आगया हूँ आप सभी Free Fire वोलो के लिए एक ऐसी अप्लिकेशन जिसमें आपको मिलेंगी Free Fire के डेली देर सारे डाइमन्स गिववेज वो भी बिलकल फ्री और सबसे सस्टे पाइसो मी ये रही विंजो एड जिसमें आप खेल साकते हो 100 से भी जाड़ा गेम्स जैसे लुडो, कॉल ब्रेक, जीत साकते हो रोजाना के लाखो रुपीज, साथ हाई इसमें आपको स्टोर सेक्शन मी जाना है और यहाँ आप देख साकते हो ये सस्टे डाइमन्स और मैंने किया इन डाइमन्स को टॉप अप अपने Free Fire अकाउंट मी वो भी फ्री, टुडिक इस बाट की, जल्दी से कीज फ्रीमी कूप सारे डाइमन्स, साथ हाई एक और माज़रदार बाट, विंजो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए आपको मिलेगा 100 रुपीज एक रेफरल पार, जाओ और उठाओ फायदा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन इनिंग की पहली गेन का सामना करते रुए ओहो उठा के खेल दिया है, खुबसूरत शॉट और ये सीधा बाउंडरी के पार उपर से मारने का मन बना लिया था और सक्षम वे करने में फील्डिंग में परिवर्तन अब पता नहीं भाईया, ये गिंद कहा जाएगी और ये शॉट बस एक रण ही निकाल पाए सिंगल्स और डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है बल्लेबास गेंद को नेजे नहीं रख पाए, लोस शॉट था बॉलर ने तो बल्लेबास को वापसी का रास्ता दिखा दिया ये शॉट को अच्छे तरीके से नहीं खेल पाए, बहतर कर सकते थे बल्लेबास अपनी पहली गेंद की तयारी करते हुए ये शॉट गया हवा में और गैप ने भी गया खुपसूरत शॉट बास्मन अपनी खुबियांद दिखाते हुए बहुत लै में नजर आ रहे हैं चार रन बहतरीन टाइमिंग का प्रदर्शन यहां बहुत ही खुपसूरत शॉट इतना आसान नहीं है इस शॉट को एक्जिक्यूट करना बल्ले बाज ने गेद बाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा सीधे चार रन की तरा कोई गलती नहीं की बैट्समेन ने यहां पर शॉट अलफास कम पढ़ जाए इस शॉट का वर्नन करने में और दूसरे शॉट पे भी तेज गेन बाज को ही लाया जा रहा है बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तयारी करते हुए और गेंद का इस सीधा हमवाई यात्रपर जबर्दस परहार क्या संपर्ख था गेंद और बल्ले का फील्ड में बदलाव बहुत ही आकरामक बल्ले बाज है ये विशो क्रिकेट में बहुत ही असान सा कैज और इन सीधा फील्डर की जोली में एक लंबा रास्ता तै कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए बहुत ही तेज तरार कैज ज़रूर था पर यहां गेंद बास की भी तारीफ करनी होगी पावर प्ले समाप्त होने के बाद अब फील्ड तो खुल चुकी है अब इन्हें सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए ओ बहुत ही भैदरीन कपतानी यहाँ इसे कहते हैं होमवग करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पर फील्डर लगा दिया है महतरीन गेंग बाल बाल बचे बल्ले बास पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहाँ बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बासों की विकेट के बीच इस पारी की आखरी गेंद आती हुई पूरी तरह मिस्स किया वहाँ एक बार फिर स्वागत है आप सबका दूसरी पारी की शुरुआत में बल्ले बासों के सामने टागेट सेट है चलिए देखते हैं क्या वो ये चेस कर पाएंगे और ये आ रहे हैं दो अमकार्ण हमें यहाँ अच्छा मुकाबला देखने मिल रहा है तेज गेंबास को लाया जा रहा है इस छोर से बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ फील्डर है कवर पर जोरदार अपील और अमपायर को एक पल नहीं लगा उंगली उठाते हुए आउट नजदी की मामला हो सकता है यहाँ बहुत ही बढ़िया अपील की थी और मुझे तो लगता है के रिव्यू जरूर लेंगे अरजी और चकिक पर नहीं प्रिव बडरी अप्रूर्म चांट से अथीधिंगर वंज को बस्निको चांट से अथीधिंगिंगर आप पूंग्स्पट लिए शोकर पेविलियं के तरफ लाग्ते हुए गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौजूद बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए हवर में खेल दिया है और गैप में भी चार रन बल्ले बास पूरे नियंत रन में थे वहां बल्ले के बीचो बीच से मारा शाट वोहो जब ये मारना शुरू करते हैं इनको रोकना मुश्किल है सिंगल्स और डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्माट में काफी ज़रूरी है उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई संदेह नहीं था कि ये छे रन है गेंद की लेंग्ट का अनुमान तो वो इन्होंने बहुती जल्दी लगा लिया था बहुती खुबसूरत शॉर्ट दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है बहुती अलग किसम की फील लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्लेबास बहुती अच्छी थाल मेल तोनों बल्लेबास के बीच में बड़िया राणिंग मेट्विंट विकेट्स क्या माच देखने मिल रहा है हमें यहां दर्शक इस माच का पूरा लुफ्ट उठा रहे हैं हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहां और यह आउट निराश होकर पैविलियन के तरफ लॉटते हुए बहुत ही खराब शॉट यह तो गेनबाज ने चक्र व्यू रच रखा था जिस तरह मचली फस्ती है जाल में उसी तरह बल्ले बास फस गए इनके जाल में ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पर फिल्डर लगा दिया है ग्याप में खेर दिया है दो रन की कोशिश होगी यहां रनिंग बिट्वीन दो वेकेट्स बहुत ही उमदार रही है दोने बल्ले बास के बीच स्पिनर्स के खिलाफ काफी आक्रमक रवईया अपनाया है इन्होंने हेलारान टेजी से लेते हुए दमदार शॉट जिस तरफ इन्होंने मारा है उस तरफ की बाउंडरी बाकी के बाउंडरी के मुकाबले बहुत ही लंबी है इनके तो बल्ले से सिर्फ चोके और छके ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहा मारेंगे बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए और इसी के साथ मैच समाब ये बाजो ने तो अज कमाली कर दिया बहुत ही जादा नियंतरन के साथ बोलिंग की है अज अखिर में ऐसा लग रहा था के बल्ले बाजो के लिए ये स्कोर तो बहुत जादा है एक टीम की तरफ एक जुठ होकर खेले हैं और चीट के हगदार भी है अज करिछ्छावा है लाज अब बहुत है जाज है बहुत है ये जाज बहुत है अजिए भी बहुत है एक जड़ जादा है ये लिए